अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, तो आप लोग कैसे हैं? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं भी माशाल्लाह से बहुत ही अच्छी हूँ। तो देखिए अभी सुबह का टाइम हो रहा है, सुबह तो नहीं कहेंगे, दस बज रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने ना परी के कुछ कपड़े निकाल दिए हैं सर्दियों वाले, उसके कैप्स वगैरह भी निकाल दिया है। आप सोच रहे होंगे कि मैं यहाँ कपड़े वगैरह, इसकी क्रीम पाउडर ये सब क्यों दिखा रही हूँ। तो मैं एक्चुअली जा रही हूँ परी को ना नहाने के लिए, और नहाने से पहले मैं इतनी प्रिपरेशन विंटर के सीज़न में करके जाती हूँ पहले से, ताकि उसको नहा करके जब मैं लाऊँ ना तो ज़्यादा वेट ना करना पड़े। और सर्दियों के मौसम में बच्चे को ज़्यादा देर खुला रखना भी नहीं चाहिए, क्योंकि बच्चे तो बहुत सेंसिटिव होते हैं, ठंड लगने की डर होती है। तो मेक श्योर आप भी करें, अगर आपके छोटे बच्चे हैं तो नहाने से पहले इतनी तैयारी ज़रूर करके जाएं। और आज धूप काफ़ी अच्छी हो रखी है, तो इसलिए मैं सोची हूँ कि परी को थोड़ा नहा देती हूँ। दो दिनों से बिल्कुल भी नहीं नहाया था, और वो अभी पानी के साथ मस्ती कर रही है, क्योंकि पानी गर्म है। अगर यहीं ठंडा पानी होता ना तो वो बहुत चिल्लाती, बहुत शोर मचाती है। ठंड पानी से उसको बहुत डर लगता है। तो मैं उसको गीज़र ऑन करके गई थी और पानी गर्मा गर्म है, तो इसलिए वो अभी खेल रही है। तो मैं फ़ौरन से अभी इसको नहा देती हूँ, ज़्यादा देर बाथरूम में उसको छोड़ना भी ठीक नहीं है। तो यहाँ पे मैं परी को नहा करके ले आई हूँ, उसको अच्छे से हेयर वगैरह को अच्छे से ड्राई कर देती हूँ। तो अभी मैं उसको थोड़ा मालिश कर दूँगी। मालिश के लिए मैं विंटर के सीज़न में सरसों का तेल यूज़ करती हूँ, उसमें मैं हींग वगैरह डाल करके अच्छे से पका लेती हूँ और पूरे विंटर में मैं इसको यही यूज़ करती हूँ। तो अभी मैंने उसको नहा लिया और नहा करके थोड़ी सी मालिश दे दूँगी ना तो उसकी वो बॉडी जो है थोड़ी गर्म हो जाएगी, वार्म हो जाएगा। और फटाफट मैं उसको अभी कपड़ा पहना दूंगी, ज़्यादा देर वगैरह मालिश भी नहीं करूँगी, मतलब ज़्यादा देर नहीं लग उसको खुले में रख सकते हैं ना, ठंड का मौसम है, ठंड लगने का डर होता है। तो यहाँ नज़र नहीं लगे ताकि मैं एक टीका भी उसको लगा रही हूँ। तो अभी मैंने उसको ना कपड़े पहना दिए, अभी थोड़ा सा उसको ना मैं दूध दे दूंगी ताकि वो पी ले तो थोड़ा अच्छा उसको महसूस हो, उसको ठंड नहीं लगे। आप लोग के भी छोटे बच्चे हैं तो उसको नहा करके लाते हैं ना, ठंड के मौसम में बता रही हूँ, गर्मियों के मौसम में नहीं, ये ठंड के मौसम में है। विंटर सीजन के लिए अगर नहा करके लाते हैं ना तो उसको मालिश वगैरह करके, छोटे बच्चे हैं तो उनको ना आप ज़रूर से दूध पिलाएं, उससे बॉडी उनकी वार्म हो जाती है। तो यहाँ पे मैंने उसको रेडी कर दिया है, छोटा सा टेडी बियर बना दिया है। अब आप लोग बताइए कमेंट करके कि कैसी लग रही है। तो चलिए अभी मैं भी यहाँ पे नहा करके फ़ौरन से आ गई थी। उसको जब नहाया था ना तो मैं भी गीली हो गई थी और तो इसलिए मैं लगे फिर नहा ली। और यहाँ पे मेरे बाल थोड़े से गीले, तो अभी मैं उसको सुखा रही हूँ, क्योंकि सर्दियों के मौसम में ना ज़्यादा देर गीले बाल रहेंगे ना तो ठंड लगने का डर होता है। तो अभी मैं फ़ौरन से किचन में जाऊंगी क्योंकि भूख काफ़ी ज़ोरों से लगी और ट्रस्ट में मैंने कुछ भी सुबह से नहीं बनाया ना खाया है, सुबह से बस कामों में लगी थी।
तो आज ना मैं अभी potatochilli बनाने जा रही हूँ। तो वो पता नहीं क्यों जब से सर्दियाँ आई है ना, या मुझे या फिर पता नहीं सभी को ही आलू से कुछ ज़्यादा ही लगाव हो जाता है, आलू से प्यार हो जाता है। वैसे तो आलू मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, मैं ज़्यादातर खाती भी नहीं हूँ। तो पता नहीं इधर दो वीक से मुझे क्या हो गया है कि सिर्फ मैं पोटैटो की ही रेसिपी बना रही हूँ। पता नहीं, I don't know आप लोग के साथ भी होता होगा कि विंटर के सीजन में पता ही नहीं, जैसे विंटर के सीजन में आता है ना, सारी सब्जियों को छोड़ करके आलू से थोड़ा सा ज़्यादा अटैचमेंट हो जाती है। अब आप सोच रहे होंगे ऐसा तो नहीं है, गर्मियों के सीज़न में भी आलू की रेसिपी बनती है, बट पता नहीं सर्दियों के मौसम में कुछ ज़्यादा ही आलू से लगाव हो जाता है। जैसे आप लोग सोच ले आलू के पराठे, आलू के पकौड़े, आलू फ्राई, पता नहीं और भी क्या क्या। ऐसा नहीं है कि सर्दियों के मौसम में हम लोग ये सब चीज़ रेसिपी नहीं बनाते हैं, सर्दी गर्मियों के मौसम में भी या फिर बारिश के मौसम में भी हम लोग किसी भी सीज़न में आलू की तो रेसिपी बनाते ही हैं, बट विंटर के सीज़न में ऐसा नहीं क्या हो जाता है कि कुछ ज़्यादा ही हम लोग आलू को यूज़ करने लगते हैं। अब आप लोग करते हैं कि नहीं करते हैं वो मुझे नहीं मालूम, बट मेरे साथ ऐसा है। अब पता नहीं दो वीक से मैं आलू की रेसिपी सिर्फ हर दिन मैं आलू की कुछ ना कुछ रेसिपी बना रही हूँ, इसलिए मुझे रात में भी ना पता नहीं potatochilli खाने का बहुत मूड हो रहा था। तो मैं सुबह उठकर सोची कि आज potatochilli ज़रूर बनाऊंगी। तो मैं सोची कि चलो बना रही हूँ तो आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। बहुत ही ईजी बनाना है, बहुत ही ईजी है। तो देखिए किया कुछ नहीं है, मैंने बस आलू को बॉईल कर लिया है और उसको ना एक शेप दे दिया है जो चिल्ली की होती है, potatochilli की, उस तरह का शेप दे काट लेंगे। और इसमें मैंने बस दो चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया है और दो चम्मच मैंने मैदा लिया है, एक चम्मच मैंने जिंजर और गार्लिक का पेस्ट डाला है और टेस्ट के अकॉर्डिंग उसमें मैंने नमक डाला है। बस इतना ही डाला है। इन सबको मिक्स कर लिया है, पानी का बिल्कुल भी ऐड मत करिएगा। तो इन सबको मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद यहाँ पे मैंने ना इंडक्शन पे कढ़ाई चढ़ाया है और इसमें कोई सा भी कुकिंग तेल आप डाल सकते हो। मैं अभी रिफाइंड डाल रही हूँ, अब पता नहीं क्यों वीडियो में ये येलो कलर का आ रहा है, तो आप लोग ये मत समझिएगा कि मैंने इसमें सरसों का तेल ऐड किया है। तो ये रिफाइंड ऑयल डाला है, बस सरसों का तेल यूज़ ना करें। तो उसके अलावा आप कोई सा भी कुकिंग तेल यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे बस एक एक करके इस तरह से आप लोग फ्राई करिएगा। तो ट्रस्ट मी बहुत ही टेस्टी बनता है, आप लोग घर पे हमेशा बना करके खा सकते हो। ज़रूरी नहीं, कुछ लोग सोचते हैं कि अब चिल्ली नाम पे अगर सोच रहे हैं चिल्ली का नाम आ गया तो सोचेंगे कि बहुत मेहनत वाली रेसिपी है, हमसे ना हो पाएगा, ये रेस्टोरेंट होटल वगैरह में ही मिल पाएगा, वहीं अच्छा टेस्टी बनता है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, बहुत ही इजी आप घर पे बना करके रेगुलर बेसिस में खा सकते हो अगर आपका दिल हो तो, या फिर कोई गेस्ट लोग आ गए तो आप फ़ौरन से बना सकते हो, बनाने में कोई झंझट नहीं है। तो बस मैंने आलू को फ्राई कर लिया और उसके बाद यहाँ पे मैंने दो चम्मच तेल डाले और साथ में मैंने एक बड़ा चम्मच अदरक और लहसुन को चॉप किया था वो डाल दिया।
और मैं यहाँ पे स्पाइसी के लिए दो हरे मिर्च का यूज़ कर दिया और बस इन सबको थोड़ा सा चला लेंगे, ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं लाल करना है। और यहाँ पे मैंने ना एक रिंग शेप का अनियन चॉप किया था, आप चाहे तो मोटे मोटे साइज़ के भी अनियन चॉप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैंने थोड़े से कैप्सिकम डाल दिए हैं। बस इतना ज़्यादा कुछ चिल्ली बनाने में लगता नहीं है, इतना काफ़ी है। बस इन सबको ना हल्का फ्राई करेंगे, ज़्यादा फ्राई करना बिल्कुल भी नहीं है। एक चम्मच बड़ा एक चम्मच मैंने इसमें सोया सॉस डाला, डार्क सोया सॉस। दो चम्मच मैंने इसमें टमाटो सॉस डाला और एक चम्मच मैंने इसमें ना चिल्ली सॉस डाला, क्योंकि मैंने स्पाइसी के लिए चिल्ली पहले भी ऐड किया था। और इन सबको मिक्स कर लेंगे। और मैंने थोड़ा सा एक चम्मच ना कॉर्नफ्लोर भी ऐड किया इसमें, पानी में मिक्स करके कॉर्नफ्लोर ऐड करके अब इन सबको मिला लेंगे। और यहाँ पे आप बस पोटैटो डाल करके मिक्स कर लो, बस बन के रेडी हो गया। इतना सिंपल है। देखा आप लोगों ने, बनाने में बिल्कुल भी झंझट नहीं, ज़्यादा सामान भी कुछ नहीं लगा है। तो आप लोग बना करके अपने रेगुलर बेसिस में घर पे खा सकते हो। इवनिंग टाइम में, ये इवनिंग टाइम में काफ़ी अच्छी लगती है। तो आप लोग इसे स्नैक्स के तरह ना इंजॉय कर सकते हो। तो आप लोग कभी कभी बना करके घर पे ट्राई किया करो, देख सकते हो कितना यम लग रहा है। और मैंने थोड़ा सा ना ऊपर से स्प्रिंग अनियन भी डाल दिया है। अगर आप लोग के पास नहीं है तो आप लोग स्किप कर सकते हो, कोरिएंडर भी डाल सकते हो, धनिया पत्ती भी ऊपर से डाल सकते हो। देखने में बहुत अच्छा लगता है और खाने में भी अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मुझसे रहा नहीं गया था तो मैं किचन में ही खाना स्टार्ट कर दी। बस मैं कुछ ऐसी ही हूँ, अगर मुझे अच्छा भी इसको मैंने नहाया था, इसके कपड़े चेंज किए थे और देख सकते हैं इसकी बदमाशी, पता नहीं क्या क्या अटरम सटरम उठा करके ये ले आई है। तो मेरे वीडियो में आपको ये सब अब रेगुलर देखने को मिलेगा, इसका कार्यक्रम ये चलते रहता है, तो इसको प्लीज़ इग्नोर करें। और चलिए मुझे आप लोगों को ना कुछ दिखाना है। तो यहाँ ना मैं कल मार्केट गई थी, तो 26 जनवरी को के लिए मैं मुझे कुछ ना छोटे मोटे सामान लेने थे, तो कल मैं मार्केट गई थी, तो मैं यही सब सामान लेकर के आई थी। और मुझे मैं क्यों इसको लाई हूँ तो मैं इस वीडियो में तो आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर सकती हूँ। अगर इस वीडियो में बताने बैठ गई ना तो वीडियो काफ़ी लॉन्ग हो जाएगी। तो मैं चाहती हूँ कि अगर कुछ भी मैं इसका बनाऊँ, कुछ भी DIY करूँ ना, तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ, ताकि आप लोग उससे कुछ ना कुछ सीखो। तो डिटेल में जब तक अच्छे से नहीं बताऊंगी और अगर आप, अगर आप लोग अच्छे से सीख नहीं पाओगे तो क्या फ़ायदा, बताने का कोई फ़ायदा फिर नहीं होगा जल्दी जल्दी में। तो इसलिए इसकी वीडियो ना मैं अलग से सेपरेट लेकर के आऊँगी और इंशाअल्लाह एक दो दिन वो वीडियो ज़रूर अपलोड कर दूँगी। छब्बीस जनवरी के कुछ DIY मैं बना रही हूँ, तो नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर मैं लेकर के आऊँगी। और उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को आज का ब्लॉग एंजॉय किया होगा, अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, साथ ही साथ कमेंट्स कर दीजिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन बजा लीजिए, ताकि आप लोगों को अच्छी अच्छी नोटिफिकेशन और मेरी अच्छी अच्छी वीडियो आप लोगों के साथ आप लोगों के पास पहुंच चुके। उम्मीद है कि आप लोगों को आज का ब्लॉग अच्छा लगा होगा। तो मैं ब्लॉग को यहीं एंड करूँगी, मैं फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye.